प्रदेश के मुखिया cm bhupesh baghel की। तो देश अपना चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस आज मना रहा है। दो दिवसीय बस्तर दौरे पर cm bhupesh baghel हैं और ऐसे में लाल बाग परेड मैदान में ध्वजारोहण करेंगे। बस्तर फाइटर्स में भर्ती हुए थर्ड जेंडर भी परेड में शामिल होंगे। खास बात यह है कि थर्ड जेंडर भी पहली बार परेड में शामिल होंगे। रायपुर में राज्यपाल मुख्य समारोह स्थल पर ध्वजारोहण करेंगी तो राज्यपाल अनुसुईया उइके संयुक्त परेड की सलामी लेंगी। इधर पुलिस परेड ग्राउंड में बारह टुकड़ियां मार्च पास्ट करती हुई नजर आएंगी। मार्च पास्ट में शामिल रहेंगी। ध्वजारोहण के बाद मार्च पास्ट और पदक अलंकरण समारोह का आयोजन किया गया है। सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित यहां पर किए गए हैं। तो चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर लालबाग परेड मैदान में cm bhupesh baghel ध्वजारोहण करेंगे। बस्तर फाइटर्स में भर्ती थर्ड जेंडर भी परेड में शामिल रहेंगे। और चलिए इस खबर पर अधिक बातचीत के लिए हमारे साथ संवाददाता प्रशांत गजबीर जुड़ गए हैं। प्रशांत, अपने भारत की शान बान आन यानी कि तिरंगे को फहराने का आज दिन है और ऐसे में जगदलपुर दौरे पर हैं cm bhupesh baghel, क्या कुछ जानकारी?
जी बिल्कुल प्रगति, आपको बस्तरवासी को समेत पूरे देशवासियों को गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश भूपेश बघेल खुद यहां पर पहुंचे हुए हैं और कुछ ही देर में नौ बजे के आसपास जो है वो पहुंचेंगे। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और बस नौ बजे का इंतजार है जब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल यहाँ पर पहुंचेंगे और पहुंचने के बाद ध्वजारोहण करेंगे। और सबसे अहम बात यह है कि इस बार जो परेड ग्राउंड है, परेड ग्राउंड में परेड करते हुए चौदह टुकड़ियां नजर आएंगी। उन चौदह टुकड़ियों में से बस्तर फाइटर्स भी नजर आएंगे और बस्तर फाइटर्स में जो थर्ड जेंडर की भर्ती हुई है वो थर्ड जेंडर भी जो है पहली बार परेड मैदान में परेड करते हुए नजर आएंगे। और यही देश की पहचान है कि लोग जो है इस देश के महापर्व में शामिल होने के लिए यहाँ पर लालबाग परेड मैदान में बस्तर ही नहीं बस्तर के बाहर से भी लोग पहुंचते हैं।
जी।
और सबसे अहम बात है जब आज मुख्यमंत्री भूपेश बघेल खुद रहेंगे तो जिस तरीके से हमने देखा कि दो दिवसीय दौरे पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पहुंचे हुए थे और कल बस्तरवासियों को लगातार कई सौगातें मिली हैं, तो आज भी कई घोषणाओं की उम्मीद है बस्तरवासियों को। और इसीलिए जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को देखने के लिए और जो झंडारोहण करेंगे भूपेश बघेल वो उनको देखने के लिए लोग यहाँ पर पहुंचेंगे। और अब कुछ ही देर का समय है, नौ बजे वो यहाँ पर पहुंचेंगे और नौ बजे का समय तय किया गया है झंडारोहण का। और ध्वजारोहण करने के बाद जो है वो अपना उद्बोधन देंगे और उद्बोधन का इंतजार है लोगों को कि किस तरीके से बस्तर के लोगों को जो है सौगात या घोषणाएं मिलेंगी, क्योंकि चुनावी साल भी है तो इसलिए भी ये अनुमान लगाया जा रहा है कि लगातार जो है जिस तरीके से घोषणाएं हो रही हैं, जिस तरीके से सौगातें मिल रही हैं, तो बस्तरवासियों को और सौगातें मिलेंगी। और देश का महापर्व है गणतंत्र दिवस, इस गणतंत्र दिवस के अवसर पर यहाँ लोग जो है खुशियां मना रहे हैं और जिस तरीके से पूरा माहौल है, पूरा देशभक्ति का माहौल बना हुआ है। और कुछ ही देर में यहाँ पर परेड मैदान में जो टुकड़ियां हैं, चौदह टुकड़ियां, वो जो है वो आज पहुंच जाएंगी और वो तैयारी करेंगी अपने परेड की। और जैसे ही यहाँ पर bhupesh baghel पहुंचेंगे मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ शासन के, तो उनको जो है वो जो है उन टुकड़ियों को सलामी भी देंगे झंडारोहण करने के बाद।
जी
जी प्रगति।
जी प्रशांत, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए कुछ ही समय बाद यानी कि 9 बजे का वो समय रहेगा जब CM bhupesh baghel लाल बाग परेड मैदान में पहुंचेंगे, ध्वजारोहण करेंगे और ध्वजारोहण करने के बाद जनता को संबोधित भी करेंगे।